देखे टेली प्राइम के अंदर ये समस्तिया आपको अक्सर आती है और आज तो कॉल भी आया था मुझे यूट्यूब से वीडियो देख करके नो ने कॉल किया था तो समस्तिया क्या है उसको देखते हैं सबसे पहले तो यहां पर एक कंपणी वाई के एंड कंपणी के नाम स जरूर चेलेक्ट लीजेगा नहीं तो इसमें दीकत हो जाएगी अगर आप वेगिनर हैं तो परिशान हो जाएंगे ठीक है अजैगा उत्तर प्रदेश तो यह सेलेक्ट कर लिया यहां पे लोकल एट्रिया का पिन कोडर आजाएगा एंटर किया एंटर किया और एंटर करके इसको accept कराते हैं पहले, तो यह हो गया accept, ठीक है, इसमें हम GST अगरा भी चालू चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल तो GST चालू को ने की दर्वरत ही नहीं है, हम सीरह आ जाते हैं, वी बटन प्रिस करके, और कहां आते हैं, purchase में आते हैं, तेकि यही पर समस्या है, सारी सम में भी हूँ रही हो, जैसे माली जी यहां पर cash कर देते हैं, और यहां पर जैसे ही आते हैं, तो यहां पर आएगा purchase का laser बनाना है, तो यह बनाया आपने purchase का laser, purchase account कर दिया, और यहां पर इसका group रहता है purchase account, एंटर करके, एंटर करके, इसे accept कराईए, और accept जैसे ही आप करात यह लिख दिया keyboard हमने आप enter करते हैं enter करते हैं chain और यहां पर आ करके कि यूनिट ही नहीं बनाते हैं और सब सवाल करते हैं कि सर मेरा तो quantity क्वाट की में चाहीं नहीं रहे करसर और पेर्द लियरा हूण आएगी क्योंktor भी आएगी क्योंकि अपने quantity डाला ही नहीं है, तो दिक्कत तो आ नहीं, या नहीं है, दूसरी दिक्कत का बाती है, जब आप gateway of tally से यह बना लेते हैं, जैसे inventory info में गया, stock item में गया, मैं उसी को जो है, alter कर लेता हूँ, यह दूसरा stock item बना लेते हैं, M-O-U-S-E, mouse कर लिया, enter किया, enter किया, enter किया, अब यहाँ देखिए, यह unit है न, तो हम इसको बनाएंगे जरूर, जैसे माली जी हमने already बना लिया, N-O-S, mouse का मतलब होता है, number तो आप थमाश सकते हैं, numbers का मतलब की कितना amount में यह purchase किया गया, ठीक है, इसको decimal places को तो 0 ही रखना है, enter करके, enter करके, इसे accept कराईए, अब यह तो account info, यहाँ देखिए, यह यहाँ पर inventory info पर जाके stock item बनाते हैं, ठीक है, create पर जाते है stock item, अब यह और stock item बनाते हो, देखिए, एक में तो हमने unit बना दिया, एक में unit नहीं बनाया, तो सीधा चलक करसर कहा चला गया, सीधा amount पर चला गया, अब दूसरा monitor करते हैं, तो यह लि unit measure पर आते हैं, और यहाँ पर create करते हैं, ठीक है, अब जैसे यहाँ पर आपने बनाया, सपोर्ड के done आप चपना लिया यहां पिस बना लिया याप एक बना लिया लुक्त कर customs कर से precis कर दिया है और यहां पर यह प्रिक्से आएगा परसेज अकाउंट का लेजर अब यहां पर बात आती है जैसे कीबोर्ड है माउस है मॉनिकर है तो यहां पर मॉनिकर आएगा तो सीधा कहां रखकर सच चला गया अमॉट पर चला गया दिक्कत यहीं पर है आपने यूनिट बनाया ज़रूर लेकिन इस टॉक आइटम यहां प्रेस करने हैं और इसे के आएंटर करने नाहीं जाफी करेंगे तो यहां पर आएस नम्मर डाला एंटर करेंगे का और यहां पर कैस कर देते हैं ठीक है आप थाई- करना था ना तो यहां पर एंप्रेस करते हैं मॉनिटर के लिए यह मॉनिटर हो गया और यहां पर जैसे आएंगे एंटर करेंगे तो यह दिखिए आपका जो स्टॉक आइटम है अब बहुत सीधक आप अमांट में जाने कमझा आप वह तो फाइप कॉंटिटी हो गई एक पा कर दिया है यूनिट बनाने में गलती करी है यह चीज जयाद रखती हैगा कभी जीवन में यह दिक्कत नहीं आएगी आपको ठीक है